जय श्री राम, जय हनुमान। आज की अयोध्या कांड कथा कुछ इस प्रकार है। मुनि समाजु अरु तीरथ राजू, साचिहु सपत अघाई अकाजू। अहि थल जो किछु कहाई बनाई, अहि सम अधिक नाद अधमाई। मुनियों का समाज है और फिर तीर्थ राज है। यहाँ सच्ची सौगंध खाने से भी भरपूर हानि होती है। इस स्थान में यदि कुछ बनाकर कहा जाए तो इसके समान कोई बड़ा पाप और नीचता ना होगी। तुम सर्वज्ञ कहूँ सति भाऊ, उरे अंतर जामी रघुराऊ। मोहिना मातु कर तब कर सोचू, नहीं दुख जिय जगु जान ही पोचू। मैं सच्ची भाव से कहता हूँ, आप सर्वज्ञ हैं और श्री रघुनाथ जी हृदय के भीतर की जानने वाले हैं। मैं कुछ भी असत्य कहूँगा तो आपसे और उनसे छिपा नहीं रहेगा। मुझे माता कैकेयी की करनी का कुछ भी सोच नहीं है और ना मेरे मन में इसी बात का दुख है कि जगत मुझे नीच समझेगा। ना ही डरू बिगरही पर लोकू, पितहु मरन कर मोहि न सोकू। सुकृत सुजस भरी भुवन सुहाए, लक्ष्मण राम सरस सुत पाए। ना यही डर है कि मेरा परलोक बिगड़ जाएगा और ना पिताजी के मरने का ही मुझे शोक है, क्योंकि उनका सुंदर पुण्य और सुयस विश्व भर में सुशोभित है। उन्होंने श्री राम लक्ष्मण सरीखे पुत्र पाए हैं। राम बिरह तजी तनु छन भंगु, भूप सोच कर कवन प्रसंगु। राम लखन सिय बिनु पग पनही, कर मुनि बेस फिरही बन बनही। फिर जिन्होंने श्री रामचंद्र जी के विरह में अपने क्षण भंगुर शरीर को त्याग दिया, ऐसे राजा के लिए सोच करने का कौन प्रसंग है। श्री राम जी, लक्ष्मण जी और सीता जी पैरों में बिना जूती के मुनियों का वेश बनाए वन वन में फिरते हैं। अजिन बसन फल असन मही, शयन डास कुश पात। बस तरु तर नित सहत हिम, आतप बरसा बात।
वे वलकर वस्त्र पहनते हैं, फलों का भोजन करते हैं, पृथ्वी, कुश और पत्ते बिछाकर सोते हैं और वृक्षों के नीचे निवास करके नित्य सर्दी, गर्मी, वर्षा और हवा सहते हैं। अहि दुख दाह दहई दिन छाती, भूख न बासर नींद न राती। अहि को रोग कर औषध नाही, सोंधव सकल विश्व मन माही। इसी दुख की जलन से निरंतर मेरी छाती जलती रहती है। मुझे ना दिन में भूख लगती है, न रात को नींद आती है। मैंने मन ही मन समस्त विश्व को खोज डाला, पर इस कुरोग की औषधि कहीं भी नहीं है। मातु कुमत बड़ही अदमूला, तही हमारे हित कीन बसूला। कलि कुखाट कर कीन कुजंत्रु, गाड़ी अवधि पढ़ी कठिन कुमंत्रु। माता का कुमत बुरा विचार पापों का मूल बढ़ई है। उसने हमारे हित का बसूला बनाया, उसे कलह रूपी कुखाट का कुयंत्र बनाया और चौदह वर्ष की अवध रूपी कठिन कुमंत्र पढ़कर उस यंत्र को गाड़ दिया। यह माता का कुविचार बढ़ई है, भरत को राज्य वसूला है और राम का वनवास कुयंत्र और चौदह वर्ष की अवधि कुमंत्र है। जय श्री राम, जय हनुमान। आज की अयोध्या कांड कथा में बस इतना ही। हर हर महादेव।